बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि bpsc के अध्यक्ष अब बदल गए हैं। इसको लेकर के सरकार की तरफ से अधिसूचना भी जारी कर दिया गया है। अभी हाल ही में bpsc छियासठवीं का रिजल्ट जारी हुआ था, उसके तुरंत बाद अब अध्यक्ष भी बदल गए हैं। नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी और आप देख रहे हैं Bole Bharat. BPSC के अध्यक्ष की बदलने की सूचना सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा मिली है। इसकी जानकारी उन्हीं के द्वारा जारी किया गया है। अधिसूचना, इसको लेकर अधिसूचनाएं जो है वो जारी कर दी गई है। अब नए सिरे से अध्यक्ष bpsc को मिल गए हैं। अब नए सिरे से bpsc चलने को तैयार है। पहले bpsc के अध्यक्ष जो हैं वो आर के महाजन हुआ करते थे, लेकिन उनका कार्यकाल खत्म होने के बाद अब नए सिरे से bpsc को अध्यक्ष मिले हैं। नए सिरे से एक नए शख्स को जिम्मेदारी दिया गया है। नाम है Atul Prasad. Atul Prasad अब bpsc के नए अध्यक्ष बने हैं, क्योंकि आज आर के महाजन का कार्यकाल खत्म हो रहा था। आईएएस अधिकारी रहे Atul Prasad को बिहार लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। सरकार की तरफ से इससे जुड़ी अधिसूचना जारी कर दी गई है। आर के महाजन जो bpsc के मौजूदा अध्यक्ष हैं, उनका कार्यकाल आज ही खत्म हो रहा है। इससे पहले ही अतुल को जिम्मेदारी दे दी गई है। Atul Prasad उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अधिकारी रहे हैं। सेवानिवृत्त होने के बाद अब सरकार ने उन्हें bpsc का अध्यक्ष बनाया है। आर के महाजन भी आईएएस अधिकारी रह चुके हैं और उनका कार्यकाल आज खत्म हो रहा है। उसके बाद सरकार की तरफ से जारी अधिसूचना में बताया गया है कि 5 अगस्त से Atul Prasad बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के पद पर विराजमान हो जाएंगे। सामान्य प्रशासन विभाग ने इससे जुड़ी अधिसूचना जारी कर दी। सरकार के अपर सचिव रचना पाटिल की तरफ से जारी की गई अधिसूचना में बताया गया है कि बिहार के राज्यपाल ने बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष पद के लिए Atul Prasad की नियुक्ति को अपनी सहमति दे दी है। Atul Prasad पदभार संभालने के बाद छह साल या फिर बासठ साल की उम्र सीमा तक इस पद पर बने रह सकते हैं। तो आर के महाजन का कार्यकाल खत्म होने के बाद अब Atul Prasad को जिम्मेदारी दी गई है और लगभग छह वर्षों तक वो BPSC, bpsc को अपनी सेवा दे सकते हैं। Atul Prasad से जुड़ी और कोई भी बड़ी खबर हमारे सामने आएगी, हम जरूर आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन उससे पहले आप जरा जान लीजिए कि क्या कुछ चल रहा है। bpsc paper leak कांड मामले को लेकर के आर के महाजन पर भी सवाल खड़े किए गए थे, उनसे भी इस्तीफे मांगे जा रहे थे, लेकिन सरकार ने इसको लेकर के कोई एक्शन नहीं लिया, इसलिए आर के महाजन का इस्तीफा नहीं आया, ना ही इसी प्र-, इस प्रकार की कोई खबरें चलाई गई।
जबकि अगर देखा जाए तो कई जगह से कुछ ऐसे आ, कई ऐसे लोग हैं जिनके द्वारा लगातार आर के महाजन के इस्तीफे की बातें कही जा रही थी, लेकिन अब तो कार्यकाल ही खत्म हो गया है और नए सिरे से Atul Prasad को अब bpsc की जिम्मेदारी दी गई है। हालांकि पेपर लीक कांड मामला अभी भी संवैधानिक रूप से जांच जो है वो लगातार की जा रही है और उसमें नए नए खुलासे अब भी सामने आ रहे हैं। अभी भी जांच अंतिम पायदान तक नहीं पहुंच पाई है, उससे पहले ही अब तो अध्यक्ष भी बदल गए हैं। देखना है जांच में क्या पहले की अपेक्षा कोई गति और आ, आ सकती है या फिर जांच किस दिशा में और किस हद तक जा पाएगा, इस पर हम सबकी नजरें टिकी हुई है। जैसे ही कोई बड़ी खबर हमारे सामने आएगी हम जरूर लेकर आप तक पहुंचेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहें। नमस्कार।